हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड एफेक्ट होता है तो उसमें हमारी क कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। एक डॉक्टर के परचे की दवा है जिसे एंग्जाइटी डिसॉडर के इलाज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यह तंत्रिका कोशिकाओं की असामान्य और अत्यधिक गतिविधी को कम करके मस्तिश को शांत करता है। यह रदय और रक के समान लेवल को बनाए रखने में मदद मिलती है। इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक और अवधी मिले क्यूकि इसमें आदत निर्मान क्षमता है। अगर आप इस दवा की कोई खुराक लेना भूल गए हैं तो जैसे ही आपको याद आए उसे ले लें। चाहे आप बहतर महसूस करें तो भी इलाज का पूरा कोस खत्म करें। ये आवश्यक है कि इस दवा को अचानक से लेना बंद न करें क्यूकि इसके कारण विड्रॉल लक्षन हो सकते हैं। ये दवा लेने के दौरान शराब के सेवन से बचें क्यूकि इस से प्रभाव कम हो सकता है। इस दवा की कुछ सामाने साइड इफेक्ट में उल्जन या दाश्ट बिगरना, धीमी हिर्दे गती, ठकान और बुरा सपना शामिल हैं। इससे चक्कर आने और नींद आने जैसी समस्याइं आ सकती हैं। इसलिए जब तक आपको पता न हो कि यह नुभव हो तो अपने डॉक्टर को बताएं। अगर आप लिवर की बीमारी से पीडित हैं, तो दवा लेने के दौरान सावधानी बरतें। आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी जानना चाहिए जो आप ले रही हैं, क्योंकि इन में से कई इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। अगर आप गर्भवती है, प्रेगनेंसी प्लान कर रही है या स्तनपान करा रही हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकान पर क्लिक करें और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद